नमस्कार दोस्तों, Swarna Ki Rasoi में आपका फिर से स्वागत है। आपने मेरे पिछले वीडियोस में देखा होगा, मैंने बहुत सारे शेक्स बनाए थे। एक में मैंने कस्टर्ड मिल्क शेक बनाया था, उसमें मैंने घर की बनी हुई mango ice cream डाली थी। आज मैं आपको बताऊंगी कि ये मैंने कैसे बनाई थी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आज हम बनाएंगे mango custard ice cream. इसके लिए मैंने तीन सौ ग्राम दूध, एक aam, थोड़ी सी चीनी और CUSTARD POWDER लिया है। अगर आपके पास CUSTARD POWDER नहीं है तो आप MILK पाउडर भी ले सकते हैं, अरारोट भी ले सकते हैं और कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं। मैंने इसके लिए CUSTARD POWDER लिया है। सबसे पहले हम aam को छीलेंगे। इसको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब मैं इसको छीलूंगी। इसको मैंने छील लिया है। अब हम इसके छोटे छोटे पीसेस करेंगे। aam आप ऐसा लीजिए जिसमें रेशे ना हो। इसमें बिल्कुल भी रेशे नहीं हैं। अगर हम रेशे वाला aam लेते हैं तो उसको आपको छानना पड़ेगा। इसके हमें छानने की ज़रूरत नहीं है। इसे हम मिक्सी के जार में डाल देंगे और दो चम्मच इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। अगर आपका aam मीठा है तो आप चीनी कम डालिए, अगर आपका aam खट्टा है तो चीनी ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम इसे बंद कर देंगे और ग्राइंड कर लेंगे। हमने मैंगो की प्योरी बना ली है। अब हम इसको बॉल में निकाल देते हैं। अब हम आइसक्रीम के लिए कस्टर्ड तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने तीन सौ ग्राम दूध लिया है, गैस ऑन कर देंगे और इसे उबलने देंगे। जब तक हमारा दूध उबल रहा है हम कस्टर्ड तैयार कर लेते हैं। मैंने चार चम्मच दूध लिया है, इसमें मैंने दो चम्मच CUSTARD POWDER डाल दिया है। अब हम इसको मिलाएंगे जब तक कि इसकी गुठलियाँ ख़त्म ना हो जाएं। दूध हमारा उबल गया है। अब हम इसमें CUSTARD POWDER से जो MILK बनाया था वो डाल रहे हैं। इसको हम धीरे धीरे करके डालेंगे। चार चम्मच इसमें चीनी डाल देंगे और इसको मिलाएंगे। गैस को मीडियम कर देंगे। कस्टर्ड मिल्क पाउडर डालते ही दूध हमारा गाढ़ा होने लगा है। अब इसे एक दो मिनट और पकाएंगे जब तक इसमें चीनी नहीं घुल जाती। दूध हमारा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसको नीचे उतार लेते हैं, गैस को बंद कर देते हैं। गाढ़ा हो गया। जब तक हमारा कस्टर्ड मिल्क ठंडा हो रहा है तब तक हम मलाई को ग्राइंड कर लेते हैं। आप कोई भी मलाई ले सकते हैं, अमूल की भी ले सकते हैं। मैंने ये फ्रेश मलाई ली है, मैं सौ ग्राम है, मैं इसमें डाल रही हूँ। इसको ग्राइंड कर लेते हैं। हमने मलाई को मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। अब हम मैंगो पल्प को गैस पे पकाएंगे। गैस को ऑन कर देंगे और मैंगो पल्प पैन में डाल देंगे। गैस को हमें मीडियम ही रखना है।
अब हम इसमें फ्रेश मलाई डालेंगे। मलाई डालने से थोड़ा लूज हो गया है, थोड़ी देर इसे और पकाएंगे। थोड़ा सा गैस को ज़्यादा करेंगे। इसमें कोई फ्लेवर डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसका अपना ही बहुत अच्छा फ्लेवर होता है। प्योरी हमारी गाढ़ी हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। अब हम मैंगो प्योरी को रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देंगे और CUSTARD POWDER को भी रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देंगे। उसके बाद मिक्सी में ग्राइंड करके इनको फ्रिज में जमा देंगे। हमारा कस्टर्ड MILK और मैंगो पल्प दोनों ठंडे हो गए हैं। अब हम इन दोनों को मिक्सी के जार में डाल देंगे।
मुझे थोड़ा हल्का रंग लग रहा है, मैं इसमें Vanilla Essence डाल रही हूँ और थोड़ा सा मैं तीन चार इलायची का पाउडर डाल रही हूँ और इसे ग्राइंड कर लेंगे। मिक्सर जार खोल कर देखते हैं, ये बहुत अच्छा तैयार हुआ है। हमें इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही चाहिए। अब हम इसे जमाने के लिए कंटेनर में डाल देते हैं। थोड़ा इसको टैप कर लेते हैं। अब इसे थोड़े से पिस्ते, थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम से गार्निश कर देते हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, ना या प्लेन भी बना सकते हैं। अब हम इसके ऊपर फॉयल पेपर लगा देंगे ताकि कोई आइस क्रिस्टल्स ना जमे और इसे बंद कर देंगे। सात आठ घंटे के लिए हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे और उसके बाद हमारी आइसक्रीम तैयार है। तो ये थी हमारी कस्टर्ड mango ice cream की रेसिपी। अगर आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये कैसी लगी। धन्यवाद।